आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, सन 1900 से 1960 तक इंडियन राइनोज की आबादी में कुछ खास बढ़ोतरी नहीं हुई, लेकिन सन 1960 के बाद से सरकार द्वारा चलाए गए प्रोजेक्ट्स के द्वारा इनकी पॉपुलेशन बढ़ने लगी। सन 1905 में इनकी पॉपुलेशन केवल 75 रह गई थी, लेकिन 2012 तक ये संख्या बढ़कर 2700 तक पहुंच गई और 2022 तक ऑलमोस्ट 1000 राइनोज बढ़ गए हैं और इनकी पॉपुलेशन अब 3700 तक पहुंच चुकी है। इसलिए आज ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरीज में आते हैं।